नमस्कार दोस्तों, मैं साहिल ठाकुर एक बार फिर से आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इससे पहले जिसने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। हिमाचल प्रदेश की तीन बड़ी खबरें, आइए आज हम स्टार्ट करें हिमाचल प्रदेश की कुछ खास खबरों के बारे में।
ब्रेकिंग न्यूज़, अभी अभी हिमाचल में युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी, इन जिलों की होगी खुली सेना भर्ती। नई दिल्ली, हिमाचल प्रदेश में सेना की खुली भर्ती का आयोजन होने जा रहा है। 6 नवंबर से 16 नवंबर 2021 तक मंडी, कुल्लू या लाहौल स्पीति मैदान में यह भर्ती आयोजित की जाएगी, जिसमें मंडी, कुल्लू और लाहौल स्पीति जिले के उम्मीदवार शामिल हो सकेंगे। सेना के सामान्य ड्यूटी लिपिक, स्टोर कीपर, तकनीकी और फार्मा पद के लिए यह भर्ती की जाएगी। इसके साथ ही सैनिक ट्रेडमैन पद की भर्ती भी की जाएगी। मंडी, कुल्लू और लाहौल स्पीति जिलों के सैनिक ट्रेडमैन पद की भर्ती एआरओ शिमला कराएगा, जो कि रामपुर, जुन्गा, सोलन या पांवटा साहिब में आयोजित की जाएगी। इच्छुक उम्मीदवार 28 अगस्त 2021 तक भर्ती के लिए अपना पंजीकरण सेना की वेबसाइट पर करा सकते हैं। केवल ऑनलाइन पंजीकृत उम्मीदवारों को ही भर्ती में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र दिए जाएंगे। बता दें कि अभी तक लाहौल स्पीति जिले के 35 युवाओं ने ही पंजीकरण करवाया है। इसके अलावा भर्ती के लिए किसी भी व्यक्ति को रिश्वत न दें, बिचौलियों से सावधान रहें। भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह ऑनलाइन और पारदर्शी रखी गई है। नकली प्रमाण पत्र के साथ उपस्थित होने वाले उम्मीदवारों को पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा। उम्मीदवार शारीरिक शक्तिवर्धक दवाओं का उपयोग नहीं कर सकते। फिजिकल टेस्ट के बाद आवेदकों का मेडिकल टेस्ट किया जाएगा। अगर ऐसी किसी दवाई के सेवन का प्रमाण मिलता है तो उस उम्मीदवार का आवेदन तत्काल निरस्त कर दिया जाएगा। अगर कोई भी व्यक्ति भर्ती करवाने के लिए पैसे मांगता है तो इसकी सूचना तत्काल भर्ती कार्यालय मंडी के भर्ती निदेशक अथवा पुलिस को दें। अगली खबर, कुल्लू में बादल फटने से लापता पूनम का पंडोह डैम में 11 दिन बाद मिला शव। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में मणिकर्ण के ब्रह्मगंगा नाले में बादल फटने से लापता ब्रह्मगंगा निवासी 25 वर्षीय पूनम का पंडोह डैम में 11 दिन बाद शव बरामद हुआ है। शव की पहचान उसके परिजनों ने की है। परिजन पिछले 11 दिनों से पार्वती नदी किनारे लापता पूनम और उसके 4 साल के बेटे की तलाश कर रहे थे। रविवार सुबह जब पंडोह डैम में शव को पानी में तैरते हुए देखा गया तो इसकी सूचना दी गई। पुलिस ने शव को पानी से बाहर निकाला और विभिन्न थानों को शव मिलने की सूचना दी। पूनम के परिजन जब मौके पर पहुंचे तो उन्होंने शव की शिनाख्त की। इसके बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए मंडी अस्पताल पहुंचाया गया। हालांकि पूनम के 4 वर्षीय बेटे निकुंज सहित कुल 3 लोगों का अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है।
एसपी गुरुदेव शर्मा ने कहा कि मणिकर्ण के बादल से फटने से लापता एक शव मिला है। लापता लोगों की तलाश जारी है। अगली खबर, कल पूरे देश की बत्ती रहेगी गुल, कर्मचारी करेंगे देशव्यापी हड़ताल, जानिए पूरा मामला। पूरे देश में कल यानी मंगलवार 10 अगस्त को बिजली की बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है। बिजली विधेयक 2021 के विरोध में देश भर के 15 लाख बिजली कर्मचारी और अभियंता हड़ताल करेंगे। इस बारे में बिजली कर्मचारियों व अभियंताओं की राष्ट्रीय समन्वय समिति National Coordination Committee of Electricity Employees and Engineers की ऑनलाइन बैठक में बुधवार को यह फैसला किया गया। 10 अगस्त को यानी कल आपके घर से बिजली गुल हो सकती है। इसके पीछे यह वजह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार ने ऊर्जा क्षेत्र में सुधार के लिए संसद के चालू मानसून सत्र में ही बिजली विधेयक 2021 इलेक्ट्रिसिटी बिल 2021 लाने का निर्णय लिया है। इस संशोधित बिल के विरोध में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरों ने 10 अगस्त को हड़ताल पर जाने की धमकी दी है। इस बारे में All India Power Engineers Federation के चेयरमैन शैलेंद्र दुबे ने बताया कि केंद्र सरकार ने संसद के मानसून सत्र में इलेक्ट्रिसिटी बिल 2021 को संसद में रखने का और पारित करने का ऐलान किया है, जिसके विरोध में बिजली कर्मियों को राष्ट्रव्यापी हड़ताल पर जाने का फैसला लेना पड़ा है। आगे बताया कि उन्होंने केंद्र सरकार से मांग की है कि बिजली कानून में व्यापक बदलाव वाले इस बिल को जल्दबाजी में पारित करने के बजाय इसे संसद की बिजली मामलों में स्टैंडिंग कमेटी को भेजा जाना चाहिए। कमेटी के मामले बिजली उपभोक्ताओं और बिजली कर्मियों को अपना पक्ष रखने का पूरा अवसर दिया जाना चाहिए। शैलेंद्र दुबे ने कहा कि इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 में बिजली उत्पादन का लाइसेंस समाप्त कर बड़े पैमाने पर बिजली उत्पादन का निजीकरण किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप देश की जनता को निजी घरानों से बहुत महँगी बिजली की मार झेलनी पड़ रही है। उन्होंने कहा कि अब इलेक्ट्रिसिटी बिल 2021 के ज़रिए बिजली वितरण का लाइसेंस लेने की शर्त समाप्त की जा रही है, जिससे बिजली वितरण के संपूर्ण निजीकरण का मार्ग प्रशस्त हो जाएगा। इस प्रकार नए बिल के ज़रिए सरकार बिजली वितरण का संपूर्ण निजीकरण करने जा रही है, जो किसानों और गरीब घरेलू उपभोक्ताओं के हित में नहीं है। दरअसल बिजली विधेयक 2021 के तहत बिजली उपभोक्ताओं को बहुत सारे अधिकार मिल जाएँगे। जैसे उदाहरण के तौर पर समझिए, इस समय जैसे टेलीकॉम क्षेत्र में आपको किसी कंपनी की मोबाइल सर्विस पसंद नहीं आती है या रेट ज़्यादा लगता है तो आप अपना सिम बदलकर दूसरी कंपनी का ले लेते हैं या फिर अपना नंबर दूसरी कंपनी में पोर्ट करा लेते हैं। इस संशोधित बिल के हिसाब से अब ऐसा ही बिजली क्षेत्र में भी होगा। हर क्षेत्र में कई सर्विस प्रोवाइडर होंगे, जिससे अगर एक कंपनी की बिजली सप्लाई ठीक नहीं है या पावर कट होता है या फिर रेट ज़्यादा है तो आप दूसरी कंपनी से बिजली खरीद सकेंगे। इस बिल से उपभोक्ताओं की सारी शिकायतें दूर हो जाएँगी।